हाई गाई वेल्कम टो बास्माइल अफिशन मेरे पास यह लावा जेट साट का सटाय हुआ है इसका टेच प्राब्लम यह देखिया है टेच बहुत ही बुरी दरीके से फूटा हुआ है टोटा हुआ है और हमें इसको निकाल कर दोसा टेच यहां पर लगाना है कि इस तरीके से हम टेच को निकालेंगे वह हम आपको पूरी जानकारी देंगे चलिए इसको हम 5 मिनट के लिए इसको गरम करेंगे सबसे पहले चलिए हम इसको यह देपर उपन कर लेदें फिर कैसे टेच निकालता हो का दाते हम आवको कि इस निकर आखे है अलमें हम अधर बर्को निकालें को लाराम से वोड़ बनीकल क्या मैं विडियों को इस्किपकर के बार बार डिखरंग वरना विडियों बहुत जादा लंबी हो जाएगी चलिए अब यह यह टेस्ट का पत्ता है और हमें टेस्ट भी निकालना है इसको पांट मिनाट के लिए गरम करते हैं हेट करते हैं यह हमने हेट कर दिया हम भी जूपर फोच करके यह थोड़ा रादा गरम हो गया है चलिए अच्छे से देखकर वरना इसका डिस्विले भी जा सकता है तुलाग हो जा राम से यह हमें इसको निकालना होगा है अहिस्ट आस्ता आस्ता आए अच्छे है यह निकालना है गरब करने से देखें बहुत ही आसानी सी कट रहा है इसमें जो गम लगा होता है वह गम बहुत ही आसानी देखें और हमें पता देखें भी इसे कटना है कि ऐसा नहों कि हम काटने में विस्तर हैं और डिस्विल पक्ता भी कड़ जाए उसी में जदेगे दुस्तों इसको हिट करने से कितने आसानी के साथ यह निकल रहा है जदे कि आपके आसे का रहा है और कर दो कर दो कर दो कर दो कि आपके दो ऑगा है कि गिए उसकिप कर दो दो ऑग ओग अब यह देखिए मैंने कोई दरीके से टेस्ट को अलग कर दिया है अब हम इसकी सफाई करके हमें आवर दोसरा टेस्ट लगाना है अब चलिए हमने सफाई भी कर दी अवी थोड़ा इसको और फिर साफ कर लेते हैं हमाई स्टस को यहां पर लगाना है थो आप साफ कर लेते हैं अब हम यहां पर गम लगाते हैं थो अच्छे से यहां पर चार तरह हमें यह गम लगाना हैं अब हम लगा दिया अब हम यहां पर टश को लगाते हैं और यहां पर टश अच्छी तरीका से लगाकर फटा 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 हम यहां पर रब्र मार लेंगे ताकि अच्छे से चिविक जाये अच्छे से लग जाये चली हमने यह सिट्रेश लगा दिया फटा फटा फटे मियां पर रब्र लगातेते हैं ताकि यह थोड़ा इसको दबाया रखिया होड़ी अच्छे से सोल्ड रचा अच्छे से चिविक जाये दोस्तों अगर आप तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हट रोज नई अपडेट वीडियो आपको मिलती रहें अच्छे से मिया पर अपड़ लगा देना है और देखके कोई पत्ता न कर जा इससे इसलिए में अच्छे से इसको देखके सही से लगाना है यह हमने अच्छे से लगा दिया इसको भी लगा दे और फिर इसको सोखने के लिए कम से कम एक घंटा इसको हम रख देंगे ताकि यह सोख जाए पर इसके बाद हम इसको रबड को यहां से हठाइंगे चल्यमिश को शुखने के लिए रखते हैं इसको थोट दैख लेता है यहां पर और हम यहां पर इसको रख देता हैं वन हर्स के लिए एक घंटे के लिए चलिए अब हम इसको यहां पर निकाल देते हैं मैंने यहां पर देर घंटे के बाद इसको निकाला है और चलिए अब हम फड़ा फड़ते मादर बोट को सेट कर देते हैं अब हम इसको यहां पर देते हैं अब हम इसको अच्छे से अब हम इसको भी लगा देते हैं अब हमारे लेटेस्ट वीडियो के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अब हुआ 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 है अब हुआ है यहां पर दुस्तों इसको पेश्च को लगा देते हैं हर एक पेश्च को फड़ा फड़ से अब हुआ है यहां पर बैटरी लगा के चेक करते हैं कि हमारा टेश्च किस तरीके से काम कर रहा है वार कर रहा है किस तरीके से अच्छा वार कर रहा है यह नहीं कर रहा है इसको मटा देते हैं ताकि फिनिशन आखे आपने है अब है ठुक दून भॉल जो जो भॉला जो आहाँ इहां मार्टी कोगा बजया वीद अमोगा च्वाज kinda rescाता मार्टे ज्याले में कष्या जिद्ध में जुटार जुटार जी जुट सेघा जीदुटार जीद प्रॉटे mean कितना टूटा हुआ दार कितना बढ़ी है वेतरी हो गया है कितना अच्छा कितना अच्छा कर रहा है कि वर्ट कर रहा है कि अच्छा कर रहा है और भी कोई जानकारी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पोच सकते हैं